नमस्कार। खोई हुई self respect वापस कैसे पाएं? आपकी चाहे किसी वजह से, चाहे बॉस के सामने, चाहे समाज में, चाहे बिजनेस में लॉस होने से, चाहे दोस्तों में कुछ अलग कारण से, चाहे परिवार में किसी कारण से आपकी इज्जत अगर मिट्टी में मिल गई हो, आप चारों तरफ बदनाम हो गए हो, लोग आप पर विश्वास नहीं कर रहे हैं, लोग आपको थू थू कर रहे हैं, आपकी इज्जत मिट्टी में मिल गई है, जो पुरानी इज्जत है उसको आप वापस पाना चाहते हो तो उसके लिए ऐसा क्या करें जो आपकी पुरानी इज्जत वापस लोगों के सामने बन जाए। किसी कारण से आपकी इज्जत मिट्टी में मिल गई हो, चाहे कोई आपका रीजन रहा है या चाहे कोई आ, पारिवारिक परिस्थिति रही है या चाहे प्राकृतिक परिस्थिति रही है, किसी कारण से आपकी इज्जत मिट्टी में मिल गई है, लोग आपको तवज्जो नहीं देते हैं, लोग आपको वैल्यू नहीं देते हैं, लोग आपकी रेस्पेक्ट नहीं करते हैं, पहले करते थे अब नहीं करते, तो वही रेस्पेक्ट आपको बनानी है, वही वैल्यू वापस आपको क्रिएट करनी है। तो आपको ऐसा क्या करना होगा कि आपकी पुरानी खोई हुई self respect, आपकी पुरानी खोई हुई इज्जत वापस मिल जाए। ऐसा क्या करना होगा आपको? ऐसा यह करना होगा। सबसे पहले तो रोज सुबह उठकर एक बात जरूर याद करें, सुबह उठते ही कि मुझे मेरी खोई हुई इज्जत वापस पानी है। आप रोज सुबह उठ के ये बात याद करोगे ना तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस जगेगा, आपके अंदर एक उम्मीद जगेगी कि मुझे कुछ ऐसा करना है कि वापस लोग मेरी वैल्यू करें, वापस लोग मेरी self respect करें, मुझे कुछ ऐसा करना होगा। रोज आप सुबह उठकर ये बात दोहराओगे ना तो आप जीवन में कुछ करने के लायक हो जाओगे। आपके मन में एक आशा, एक उम्मीद, एक आत्मविश्वास रहेगा कि मुझे कुछ करना है अपनी खोई हुई इज्जत पाने के लिए। तो रोज सुबह उठते ही एक बात जरूर दोहराए कि मुझे मेरी खोई हुई इज्जत वापस पानी है और मैं पाकर रखूं रहूंगा। यह कॉन्फिडेंस, यह वर्ड रोज सुबह उठकर दोहराए और उसके लिए मेहनत करना शुरू कर दे। सेकंड, पुरानी यादों को ताजा ना करें। चाहे आपके किसी भी वजह से आपकी इज्जत मिट्टी में मिली हो, चाहे व्यापार में असफलता की वजह से मिली हो, चाहे किसी दोस्त को धोखा देने से मिली हो, चाहे परिवार में कुछ ऐसी बात हो गई हो उस हिसाब से आपकी इज्जत खराब हुई हो, चाहे समाज में कोई ऐसी बात हो गई हो उस हिसाब से आपकी इज्जत खराब हुई हो, जिस भी कारण से अगर आपकी इज्जत खराब हुई है ना, उस उन बातों को बार बार अपने दिमाग में मत दोहराइए।
आप बार बार दोहराओगे ना तो आप दुखी हो जाओगे। ध्यान रखना कि आपकी एक बार इज्जत खराब हो गई है ना तो उसे आप वापस पास्ट में जाके चेंज नहीं कर सकते हो। हाँ, इन फ्यूचर में वापस बना सकते हो वही इज्जत को। तो बस फ्यूचर की तरफ ध्यान दे, अपने प्रेजेंट की तरफ ध्यान दे कि मुझे मेरा आज का दिन अच्छा बनाना है। मैं अपना आज का दिन अच्छा बनाऊंगा ना तो मेरा फ्यूचर अपने आप अच्छा बन जाएगा। पुरानी यादें, पुराने भूतकाल को आप वहां जाके उसको चेंज नहीं कर सकते हो। जो बदल गया सो बदल गया। हाँ, आने वाला कल आपके हाथ में जरूर है। इसलिए पुरानी यादों को जिस किसी भी कारण से आपकी इज्जत मिट्टी में मिली है ना, उस बात को बार बार अपने दिमाग में मत दोहराएं, वरना आप बिना वजह दुखी होते रहोगे। थर्ड, खुद को अच्छा साबित करने की कोशिश मत करें लोगों के सामने। लोग क्या करते हैं, लोग की इज्जत खराब हो जाती है या किसी कारण से लोग बदनाम हो जाते हैं, लेकिन वो लोगों के सामने क्या करते हैं, अपने आप को जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं। नहीं यार ऐसा नहीं होता, वो तो प्राकृतिक कारण था इस वजह से हो गया, नहीं यार ऐसे तो वो परिस्थिति आ गई इस कारण से हो गया। लोग आपकी परिस्थिति नहीं देखेंगे। आपकी वजह से कोई गलत कार्य हुआ है तो लोग उस गलत कार्य को याद रखेंगे, चाहे वह किसी कारण से हुआ है, चाहे कुछ भी मजबूरी रही हो, लोग उसको नहीं देखेंगे। तो आप बार बार अपने आप को लोगों के सामने जस्टिफाई करने की कोशिश न करें। आप बार बार करेंगे तो भी लोग यही कहेंगे, अरे कुछ नहीं यार, ये तो झूठ बोल रहा है, पहले तो ऐसा काम करता है फिर अपने आप को अच्छा साबित करने की कोशिश करता है। ऐसा न करें, लोग आपके ऊपर विश्वास नहीं करेंगे, लोग आपको और बेवकूफ़ समझेंगे और आपको तवज्जो नहीं देंगे, आपको वैल्यू नहीं देंगे। इसीलिए इस बात को लेकर आप अपना टाइम वेस्ट ना करें, मेहनत करना शुरू कर दें। आपकी इज्जत खत्म हुई है, सब कुछ खत्म हो गया, मेहनत करना शुरू कर दें। अगर ध्यान रखना, मेहनती इंसान होता है ना, उसकी हर कोई इज्जत करता है। आप अगर फ्री घूमोगे, टाइम पास करोगे, लोगों के साथ गप्पे लड़ाओगे तो लोग कोई आपकी इज्जत नहीं करेगा। आप अपनी इज्जत दोबारा पाने के लिए जी तोड़ मेहनत करना शुरू कर दें और जिस दिन आपकी मेहनत रंग लाएगी ना, तो वही पुराने लोग जिस आपकी वापस इज्जत करना शुरू कर देंगे। इसीलिए मेहनत का कोई विकल्प नहीं है। लोगों को इग्नोर करना शुरू कर दे। आपकी इज्जत खराब हो गई है ना, तो लोग आपके बारे में हजार तरह की बातें करेंगे। कोई लोग जो आपके हित से होंगे वो आपके सामने बात करेंगे, आपको कहेंगे यार किस वजह से हुआ, क्यों हुआ और क्या नहीं हुआ, लेकिन आपको इग्नोर करना पड़ेगा। और बहुत से लोग आपकी पीठ पीछे आपकी बुराइयां करेंगे, आपकी इज्जत को और मिट्टी में मिलाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप उनकी बातों पर ध्यान मत देना।
क्योंकि आपको पता है कि किसी कारण से आपकी इज्जत खराब हुई है तो आप उनका मुंह बंद नहीं कर सकते हो, वो बोलेंगे, लेकिन आप एक चीज जरूर कर सकते हो, उनको इग्नोर कर सकते हो। अगर वो बोलेंगे और आप भी बोलोगे तो आपकी इज्जत और खराब हो जाएगी और साथ में आपका टाइम भी वेस्ट होगा। इसीलिए ऐसे लोगों को इग्नोर करना शुरू कर दें। और जब आप वापस उसी पुरानी स्थिति में आओगे ना, तो वही लोग जो आपकी आलोचना करते हैं ना, आपकी इज्जत मिट्टी में मिलाने की कोशिश करेंगे ना, वही आपकी वापस इज्जत करने लग जाएंगे जब आपके वही दिन वापस आ जाएंगे। इसलिए मेहनत करते रहें और लोगों को इग्नोर कर दें कि यार कोई आपके बारे में गलत बात कर रहा है तो आप इग्नोर कर दें, उसकी तरफ ध्यान ना दें। हर वक्त लोगों के लिए उपलब्ध ना रहें। हर वक्त आप लोगों के लिए काम आते हो ना तो लोग यही समझते हैं, अरे कुछ नहीं यार, फ्री है, उसके पास तो टाइम ही नहीं है। बहुत ही ज़रूरी हो तो लोगों के लिए उपलब्ध रहें, वरना आप अपना टाइम वेस्ट ना करें। आप ऐसे टाइम वेस्ट करोगे ना तो आप अपनी खोई हुई इज्जत कैसे पाओगे? आपको अपना टाइम हंड्रेड परसेंट टाइम सिर्फ खोई हुई इज्जत पाने के लिए लगाना है, क्योंकि जब आप दूसरों के लिए टाइम लगा दोगे तो आप अपनी खोई हुई इज्जत वापस कैसे पाओगे? लोग तो वही आपकी इज्जत को तवज्जो नहीं देंगे, आपको रिस्पेक्ट नहीं देंगे। इसलिए आप अपना पूरा ध्यान अपनी इज्जत को बढ़ाने में लगा दें। हर वक्त लोगों के लिए उपलब्ध न रहे। कुछ न कुछ जीवन में स्किल सीखते रहें। जीवन में एक ध्यान रखना, जिसकी योग्यता होती है ना, लोग उसको पूजते हैं, उसको मानते हैं। कुछ न कुछ अपने अंदर ऐसी योग्यता हासिल कर ले जिससे लोग आपको वापस इज्जत देने लगे, लोग आपकी वापस self respect करें, लोग आपको वापस आदर सम्मान दें। ऐसी कुछ न कुछ योग्यता आपको सीखनी पड़ेगी। लोगों से छोटे छोटे कमिटमेंट करें और उन्हें पूरे करने की कोशिश करें। आपकी इज्जत खराब हो गई, कोई लोग आपको विश्वास नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं करेंगे? इसीलिए करेंगे कि आपकी इज्जत खराब हो गई। आप कितने भी अच्छे सही हैं, लेकिन लोग आपके ऊपर बिलीव नहीं करेंगे, लोग आपके ऊपर विश्वास नहीं करेंगे। तो आपको क्या करना चाहिए? आप लोगों से छोटे छोटे कमिटमेंट करें, बड़े बड़े वादे ना करें। बड़े बड़े वादे तो आप पूरे कर ही नहीं सकते हो। क्यों? क्योंकि आपकी तो इज्जत वैसे मिट्टी मिल गई है, लोग आपके ऊपर विश्वास करेंगे नहीं, तो आप उनके वादे पूरे कैसे करोगे? ऐसा कभी ना करें। लोगों से छोटे छोटे कमिटमेंट करें, छोटे छोटे वादे करें, उनको टाइम पर पूरा करने की कोशिश करें और हो सके तो उनको एक दिन पहले पूरा करें। जब आप उनसे छोटे छोटे कमिटमेंट करोगे ना और वो कमिटमेंट पूरे करके उनको दिखाओगे ना, टाइम से पहले पूरे करके दिखाओगे ना, तो लोग आपके ऊपर वापस विश्वास करने लग जाएंगे, लोग आपकी वापस self respect करने लग जाएंगे।
लोग आपकी वापस वैल्यू करने लग जाएंगे। और फिर जब छोटे छोटे कमिटमेंट करोगे ना और उनको एक दिन पहले पूरे करके बता दोगे ना, फिर वही लोग आपसे बड़े बड़े वादे करने लग जाएंगे। उनको विश्वास हो जाएगा आपके ऊपर, उनको फेथ हो जाएगा आपके ऊपर कि ये इंसान जो कमिटमेंट करता है ना वो पूरा करके दिखाता है। इसीलिए लोगों से छोटे छोटे वादे करें और पूरे करके दिखाएं। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जिससे अगर आपकी इज्जत खो गई हो तो इन बातों से दोबारा आप अपनी खोई हुई इज्जत वापस पा सकते हो।